हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए आज स्ट्रॉबेरी केक लेके आई हूँ। पहले मैंने इसका बेस रेडी किया, फिर उसके बाद ऊपर में आइसिंग किया और फिर उसके बाद मैंने स्ट्रॉबेरी क्रस्ट डाला और पैलेट नाइफ से इसको प्लेन कर लिया। फिर फ्लेवर के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा choco chips स्प्रिंकल करूँगी ताकि फ्लेवर अच्छा आए। और फिर उसके बाद मैंने फाइनल कोट डाल के इसको क्रम कोट कर लिया है। मैं इस केक को आज पिंक एंड वाइट कलर से डेकोरेट करूँगी। फाइनल कोट इसका पिंक एंड वाइट कलर रहेगा। पहले मैंने पिंक कलर का कोट नीचे वाले हिस्से में डाला है और फिर ऊपर फुल्ली ऊपर वाले हिस्से में मैं वाइट कलर डालूँगी। अभी मैं वाइट कलर उसको डेकोरेट कर रही हूँ अच्छी तरह से ताकि अच्छा फिनिशिंग आए। ओ नो, मेरा क्रीम ख़त्म हो गया, पर मैंने फिर से क्रीम भर लिया और फिर उसके बाद पैलेट नाइफ से ऊपर वाले हिस्से को प्लेन कर लूँगी और स्क्रेपर से नीचे वाले हिस्से को प्लेन कर लूँगी। अब मैंने केक को अच्छी तरह से प्लेन कर लिया है और जो एक्सेस क्रीम है उसको मैं स्क्रेपर से हटा रही हूँ और फिर धीरे धीरे करके सारे एक्सेस क्रीम को हटा दूँगी और ये रहा मेरा फाइनल केक और ये है मेरा फ़ोटो केक। इस फ़ोटो केक को डेकोरेट करने के लिए मैंने स्टार नोज़ल का यूज़ किया है। स्टार नोज़ल से मैंने रोज़ेस बनाए हैं और कुछ स्टार्स बनाए हैं और फिर गोल्डन स्प्रिंकल से मैंने इसके ऊपर साइड में स्प्रिंकल किया है। उसके नीचे वाले हिस्से में भी मैंने गोल्डन स्प्रिंकल यूज़ किया है और बॉर्डर में मैं, मैं छोटा छोटा डॉट्स डाली हूँ वाइट कलर का और चॉकलेट गार्निशिंग यूज़ की हूँ हार्ट शेप का, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। अगर आपको इस केक का ऑर्डर चाहिए तो कमेंट।